जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बोला था, पिछले मतलब सिंगराज को ओरिजिन वाले वीडियो में, कि मैं आंगारा की कुछ बहतरीन कॉमिक सिरीज को एक्स्प्लेन करने वाला हूँ, पर तभी मुझे खयाल आया कि इन सिरीज पे वीडियो बनाने से पहले मुझे इस्प्लेनेशन के वक्त सबकुछ अच्छे से क्लियर हो। अगर आप अंगारा को नहीं जानते, तो क्यों नहीं जानते हो यार। लेकिन अगर आप सचमुछ में नहीं जानते, तो आप अभी अनोटेशन में दी गई लिंक पर क्लिक करके वो वीडियो देख ले। और आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो कि इस एपसोड में आपका स्वागत है और चलिए शुरू करता है नंबर 10 धरिंदा जी हां यही इसका नाम है इसकी अपीरंस होती है मुझे याद नहीं लेकिन अपने अपीरंस के साथ यह एक विलन होता है लेकिन अंगारा अपनी लोमर बुद्धी से पहले उसे अपना गुलाम और बाद में दोस्त बना लेता है जिसके बाद यह अंगारा का सपोर्टिंग करेक्टर बन जाता है खूनी धरिंदा नमबर नाइम बानू यह अपने इंट्रोडक्शन के साथ एक और फीमेल करेक्टर को इंट्रोड्यूस करता है जिसका नाम होता है पॉमी बानू की सबसे पहली अपीरंस दिखती है इस कॉमिक में यह एक बहुत बढ़े कद का भालू नहीं गोरिल्ला नहीं बंदर नहीं वनमानूस प्रानी वनमानूस नमबर एट आबू यह एक छोटे कद का और प्यारा फक्शी है यह सबसे पहले अपीर हुआ था अंगारा के पुजारी कॉमिक्स के पहले के कॉमिक बुक अंगारा ही अंगारा में ये अंगारा दूइब का सबसे खतरनाक और होसियार जासूस है इसके इस लिस्ट में होने का कारण है ये टाइम टाइम पर अंगारा के बहुत काम आ चुका है नमबर सेवैन सीखू ये एक तोता है और इसकी सबसे पहली अपिरंस दिखती है चारली की हिट लिस्ट कॉमी बुक में ये एज अ विलन इंट्रोड्यूस होता है और बाद में ये अंगारा का काफी अच्छा फ्रेंड बन जाता है और इसके अलावा सीखू एक ऐसा मंतर जानता है जिसे सुनने वाला आदमी सीर भासता ही रहता है ओह नाइट्रिस ऑक्साइड नमबर सिक्स चिली ये एक फुट का चमगादर नुमा प्रानी है इसे अंगारा का एक तगरा विलन कमांडो ड्रेगन बनाता है ये भी as a villain ही इंट्रोड्यूस होता है इसका एक और नाम भी है हवा का बेटा ये सबसे पहले अपियर हुआ था अंगारा बौनो के देश कौमे बुट में इसकी एक कमजोड़ी है वो ये कि ये पानी के अंदर काम नहीं कर पाता और आपको जानकर मज़ा आएगा कि जब इसने अंगारा का टीम जोइन किया था उस वक्त इसे अगनी परिच्छा देनी पड़ी थी नमबर फाइब अंगद कुमार ये भाई साब एक वन मानूस हैं जिसे अंगारा अंगारा दिव का राश्पती बना देता है और ये किसी भी कारक की जिन्मेदारी को अपनी जिन्मेदारी समझता है अंगारा दिव के ये सबसे पहले अपियर हुआ था आजादी की जंग ये अपने इंट्रोडक्शन के साथ एक जू एनिमल था बाद मैं इसे अंगारा ने अपने साथ मिला लिया नमबर फोर सजू की ये होसांगु नाम के एक करेक्टर का बेटा है जिसे बुल्डॉग ने मारा है अंगारा इसे भी अंगारा दिव का सेनापती बना देता है औ अपना गुलाम बना लेता है और उसकी फर्स्ट अपीरेंस होती है आजादी की जंग कॉमी बुक में नमबर फ्री जटायू जी हां जटायू अंगारा अंगारा का कोई ऐसा कॉमी बुक नहीं है जिसमें इस करेक्टर ने हिस्सा ना लिया हो चुपकर बे अंगारा उत्पति और अंगारा अंत्रिक्स में वो नहीं था अंगारा का सायधी कोई ऐसा कॉमी बुक है जिसमें जटायू न दिखाओ अब ठीक है और इसलिए मैंने इसे इस पोजिशन पर रेंग किया है उपर से अंगारा सिरीज में अंगारा रेगन और बला बला के अलावा ये एक लोता नहीं तीन लोता पता नहीं कितने लोता केरेक्टर है जिसके नाम पर एक द्वीब का नाम रखा गया है जटायू द्वीब और ये सबसे पहले अपियर हुआ था अंगारा सीरीज के दूसरे कॉमिबुक अंगारा की जंग कॉमिबुक में जटायू की तरही वेल रानी भी अंगारा की जनम जनम की साथी है ये अंगारा की लगभग सारी कॉमिक्स में दीख चुकी है पर इसके इस पोजिशन पर होने की वज़ा है जब अंगारा दुग पर सिर्फ 6 जानवरी बचे थे तब से वेलरानी अंगारा दुग की वफादार है और इसकी अपिरेंस भी अंगारा के डेब्यूट करने के साथ हुई और तब से 20's तक इसने अंगारा के कई एडवेंचर म पर अंगारा की लव इंट्रेस्स होने से पहले बलारा देश की प्रिंसेज है यह यू कहें कि हाप क्वीन है अबे हाप क्वीन वो क्या होता है जिस तरह स्रद्धा थी हाप गल्फ्रेंड दोस्ट से ज़्यादा गल्फ्रेंड से कम उसी तरह यह है प्रिंसे से ज़्यादा क्विन से कम उस टाइम जो मैंने बलाबला किया था उसमें प्रिंसेस बलारा का भी नाम था ये सबसे पहली बार अंगारा और बलारा की राजकुमारी और आखरी बार अंगारा का इंतिकाम कॉमिक्स में दिखी है जी हां ये मर चुकी है और इस और इनके नाम पर एक देश का नम्हें नमबर 0 वह मैं वह कि अज़िए अगर इस चैनल पर पहली बार आये हो तो अभी के अभी सबस्क्राइब करो इस चैनल को वीडियो देखकर अच्छा लगा तो अभी के अभी लाइक करो इस वीडियो को कैसा लगा ये कमेंट में लिख के बताओ और बी अस्यालेस लवर मैं लोटूंगा और भी ओसम वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई